शुप्रभाद बच्चों, स्वागत है आपका हिंदी कक्षा में. तो बच्चों, आज हम क्या सीखेंगे? आज हम घर को लिखना सीखेंगे. बहुत आसान है, आप भी लिख पाओगे. देखों बच्चों, यहां कौन सा अक्षर है? घर, घर से घर, घर से घड़ी, घर से घड़ा. तो जैसा कि हमने पिछले कक्षा में घर को लिखा था, उसी प्रकार घर को भी लिखना सीखेंगे. चलिए बच्चों शुरू करते हैं. सबसे पहले क्या करना है बच्चों? एक रेखा, इस तरह की एक रेखा खिचनी है. ठीक है, फिर क्या करना है? एक अर्ध गोलाकार में यूँ, एक आकार बना देनी है. फिर बच्चों, इसी प्रकार और एक आकार बनानी है, इस रेखा को जोड़ते हुए. इस तरह, और उपर से एक लंबी रेखा यूँ की जोड़ते हैं. तो यहाँ बन गई घं है ना असान. चलिए बच्चों और एक बार करते हैं. सबसे पहले, एक लंबी रेखा. ठीक है, फिर क्या करना है? एक अर्ध गोलाकार में यूँ. इसी प्रकार और एक अर्ध गोलाकार बनाएंगे. इस रेखा को जोड़ते हुए. इस तरह, देखो बच्चों आकार कैसे बन गई? और आखिर में उपर एक लंबी रेखा खीज देनी हैं. है ना असान? इसी प्रकार बच्चों आप भी घर में लिखेंगे. ठीक है, मैं और एक बार आखिरी बार आपको दिखा दे रहे हूँ. एक स्टैंडिंग लाइंग बनाएंगे. बन गई. उसी के पास एक यूँ. अर्ध गोलाकार में एक दो. दूसरा इस रेखा को जोड़ते हुए. और उपर एक स्लीपिंग लाइंग. यूँ. यहाँ बन गई घ, घ से घर, घ से घड़ी, घ से घड़ा. तो बच्चों, आज के लिए बस इतना है. अगली कक्षा में हम फिर मिलते हैं. आप इस अक्षर को, घ अक्षर को घर में लितने का प्रयास करेंगे. धन्यवाद.